हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। फ्रेंड्स, नवरात्रि चल रही है और कुछ माता जी को भोग लगाने के लिए मैंने कुछ स्पेशल कुछ सोचा कि क्या बनाऊं आज। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, एक लीटर फुल फैट क्रीम दूध मैंने लिया सबसे पहले, क्योंकि मुझे इससे ही कुछ बनानी थी और कुछ ऐसी मिठाई बनानी थी जो कि बहुत ही healthy और बहुत ही अच्छे रहे जो उपवास रखते हैं। फ्रेंड, मैंने इसके छोटे से रील्स बनाए थे जिसमें मैंने इसे लड्डू लिखा था, क्योंकि मुझे उस समय तक पता नहीं था कि ये है क्या, लेकिन ये बहुत ही एक फ़ेमस मिठाई है। आगे मैं इसकी रेसिपी शेयर करती हूँ और इसकी ट्रेजेडी। यहाँ पे मैंने घी डाले एक चम्मच और इसे खूब अच्छे से गर्म किया है। फ्रेंड, ये कुछ कोई ख़ास स्टेट की फ़ेमस मिठाई है जो कि बहुत ही ख़ास है वहाँ पे और बहुत लोगों को पसंद आते हैं। शुगर पाउडर साथ में मैंने यहाँ पे मिक्स किया, खूब अच्छे से इसे चलाए हैं। फ्रेंड, जैसे कि यहाँ पे इसको मैं दूध से बनाने वाली हूँ, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लेमन जूस लिया है, नींबू को निचोड़ के उसके रस निकाले थोड़े, दो तीन नींबू के मैंने लिए। यहाँ पे हल्के हल्के थोड़े थोड़े क्वांटिटी में मुझे यहाँ पे डालने हैं नींबू के रस, क्योंकि मुझे इकट्ठे नहीं डालने हैं, इकट्ठे नहीं फटने देने हैं, थोड़े थोड़े करके करने, क्योंकि मुझे इससे दानेदार भी निकलेंगे, जो कि मुझे बाद में तो इसे मुझे चिकनाहट करके लाना है। तो मैं लास्ट में दो तीन बार करके उसे मैंने तीन स्पून ये जो या दो स्पून जैसे भी है आप ये कर सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी दूध जल्दी फट जाते हैं, कभी टाइम लगते हैं, तो आप ऐसे कर करके यहाँ पे डाल सकते हैं थोड़े-थोड़े क्वांटिटी में। यहाँ पे मैंने लास्ट डाल दिया। फ्रेंड, इस मिठाई की ट्रेजेडी थी, जब मैं बना रही थी तो मुझे बिल्कुल नहीं पता था कि ये क्या है और किस तरह से ये मिठाई बनेगी, लेकिन जब ये मैं मिठाई बना रही थी तो मुझे पता नहीं था। मैंने इसके रील्स डाले, उसमें मैंने लड्डू लिखे, लेकिन जब मैं रेसिपी शेयर की, जब गए सारे जगह पे, तो मेरी सिस्टर ने मुझे देख के बताया ये तो bangalimithai है जिसे कहते हैं काचा गोला। फ्रेंड, मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि मैं किसी खास स्टेट की स्पेशल मिठाई बना रही हूँ, लेकिन मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि मेरे माइंड में कुछ ऐसी मिठाई है, मैंने देखा भी नहीं था कहीं पर, मुझे कुछ आइडिया नहीं था। मैंने बस सोचा कि इस तरह के कुछ मैं बनाती हूँ। और ये मैंने यहाँ पे क्या किया, जब वो पूरे अच्छे से जब निकल गए, छेने निकल गए, तो दो तीन गिलास पानी से इसे पूरे अच्छे से धो लिए ताकि इसके खट्टेपन न रहा। इस तरह से पहले करके अलग-अलग करके देख लिया। फिर लास्ट में फिर कपड़े में बांध के जितने और पानी बचे थे उसे अच्छे से निचोड़ दिया, पानी निकल गए तो ये इस तरह से बिल्कुल छेने को जो बन गए थे इसे अच्छे से प्लेट में निकाल करके इसे खूब अच्छे से इसे चिकना किया है, क्योंकि चिकना करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस मिठाई की खासियत है ये चिकने रहते हैं और काफ़ी अच्छे होते हैं। आप चाहें तो इसमें थोड़े से शुगर पाउडर और मिला सकते हैं। मैंने हालांकि दूध में डाला था तो वो लेकिन थोड़े से कम पड़े, इसलिए मैंने इसमें थोड़े से शुगर पाउडर और मिलाए और एक चम्मच यहाँ पे घी और डाला थोड़ा सा, और इस तरह से गोल गोल शेप दे दिए। फ्रेंड, ये bangalimithai और काफ़ी अच्छी लगी खाने में, बहुत ही testy लगी और बहुत ही healthy है। उपवास में तो ये बहुत ही पसंद आएंगे, बहुत healthy रहेंगे, आपको एनर्जी फील देंगे। फ्रेंड, आप लोग को मेरे वीडियो कैसे लग रहे हैं, आपको कैसी लगी ये bangalimithai kachagola, तो ज़रूर मुझे बताइए। अपने फ्रेंड को के साथ शेयर कीजिए, बंगाली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो नवरात्रि रख रहे हैं, उन्हें बताइए, फैमिली के साथ शेयर कीजिए। और अगर वीडियो पसंद आ रहे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो उसे फॉलो कीजिए। Thank you so much friend.